तो गाइस देख सकते हो मेरा पास एक cfl inverter है और ये inverter चार्ज में लगाने के बाद ये चार्ज नहीं होता है। तो देखिए अभी एक बार हम दिखा देते हैं आपको चार्ज में लगा के। ये देखिए वायर लगा लिया और अभी हम स्विच को ऑन करेंगे, देख सकते हो चार्ज नहीं हो रहा है।
तो आज हम ये चार्जिंग प्रॉब्लम को ठीक करने वाले हैं। अगर आपका cfl inverter में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो कैसे आप उसको ठीक कर सकते हो, बिल्कुल आसान तरीका बताएंगे। तो पहले हम उसको ओपन कर लेते हैं।
तो गाइस देख सकते हो मैंने उसको पूरा ओपन कर लिया और अभी हम उसका सर्किट देखेंगे। पहले हमको क्या चेक करना है, तो देखिए पहले हमको ये केबल को चेक करना है, ये जो पावर केबल है ये केबल को चेक करना है। अगर ये केबल खराब हुआ तो ऐसा प्रॉब्लम आएगा। तो अभी हम पहले ये केबल को चेक करेंगे। तो केबल को मैंने लगा दिया और तो पहले हम देखेंगे ये पावर केबल से इधर में दो सौ बीस वोल्ट करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो हम पहले चेक करेंगे। तो देखिए आपको ऐसे मीटर ले लेना है और मीटर को आपको एसी पाँच सौ वोल्ट में आपको सेट करना है। तो देखिए मैंने एसी पाँच सौ वोल्ट में सेट कर लिया, देख सकते हो। ये देखिए एसी पाँच सौ वोल्ट में मैंने सेट कर लिया और अभी हम पहले उसका इनपुट देखेंगे, इधर में दो सौ बीस वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है, पहले हमको ये चेक करना है। तो देखिए अभी हम इधर में एक पॉइंट लगा दिया और ये दोनों पॉइंट में हम एक लगा दिया, देख सकते हो एक सौ छियानवे वोल्ट दिखा रहा है, यानी कि इधर से जो करंट का वोल्टेज है ये आ रहा है। और इधर में हम दिखाते हैं आपको, ये देखिए एक सौ छियानवे वोल्ट दिखा रहा है, यानी कि ये केबल मेरा ठीक है। तो अभी हम इसको हटा देते हैं। तो पहले हमको ये सर्किट को ही चेक करना है। तो ये बैटरी को हम ओपन कर देते हैं। अभी हम ये बैटरी को साइड में रख देते हैं और ये सर्किट में पहले हमको चेक करना है। तो देखिए इधर में चार पांच स्क्रू आपको दिख जाएगा, ये पहले ये चार पांच स्क्रू को आपको ओपन कर लेना है। तो गाइस देख सकते हो मैंने ये सर्किट को पूरा ओपन कर लिया और अभी हम ये सर्किट को चेक करेंगे। तो कैसे चेक करना है, तो देखिए मीटर को आपको ऐसे कंटिन्यूटी पे सेट करना है, देख सकते हो बाजार मोड पे आपको ऐसे सेट कर लेना है। तो देखिए मैंने कंटिन्यूटी पे मीटर को रख लिया और अभी हम ये सर्किट चेक करेंगे। तो पहले आपको क्या चेक करना है, इधर में एक फ्यूज आपको दिख रहा है, ये देखिए पहले आपको ये फ्यूज को चेक करना है। तो अभी हम पहले ये फ्यूज को चेक करेंगे। फ्यूज के दोनों पॉइंट में हम ऐसे टच करेंगे, हमारा मीटर में बीप का आवाज आना चाहिए। देखिए मीटर में बीप का आवाज नहीं आ रहा है, ये फ्यूज फूक चुका है। और अभी हमको चेक करना है, इधर में देख सकते हो ये जो ब्रिज रेक्टिफायर दिख रहा है आपको छोटा सा, देख सकते हो, ये ब्रिज रेक्टिफायर चेक करना है, बीप का आवाज नहीं आना चाहिए ब्रिज रेक्टिफायर में। तो अभी हम ये ब्रिज रेक्टिफायर चेक करके आपको दिखाते हैं। देखिए ये ब्रिज रेक्टिफायर तो ठीक दिखा रहा है, देखिए इधर में बीप का आवाज नहीं आ रहा है। इधर में अगर बीप का आवाज आता तो हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये, ये शॉर्ट हो जाता, लेकिन उसमें बीप का आवाज नहीं आ रहा है, तो यानी कि हमारा ब्रिज रेक्टिफायर बिल्कुल ठीक है। और ये जो कैपेसिटर है ये कैपेसिटर को चेंज करना पड़ेगा, ये कैपेसिटर फूक चुका है, देख सकते हो ये एम ओ बी शॉर्ट हो चुका है। तो अभी हमको पहले ये फ्यूज चेंज करना है और ये एम ओ बी को चेंज करना है। तो अभी हम ये दोनों को चेंज कर देते हैं।
तो गाइस देख सकते हो एम ओ बी में प्लस माइनस नहीं है, आप किसी भी साइड को किसी भी साइड में लगा सकते हो। तो अभी हम ये एम ओ बी को लगा देते हैं और अभी हम ये कैपेसिटर को चेंज करेंगे। और देखिए ये कैपेसिटर है चार सौ पचास वोल्ट और टेन यू एफ का। तो अभी हम उसकी जगह में new कैपेसिटर लगाएंगे। तो देखिए मैंने ये चार सौ पचास वोल्ट टेन यू एफ का कैपेसिटर मैंने ले लिया। अभी हम ये कैपेसिटर लगाएंगे उसमें और कैपेसिटर में प्लस माइनस होता है, देख सकते हो। इधर में देखिए एक निशान दिख रहा है आपको, ये हो गया माइनस का पॉइंट और ये हो गया प्लस का पॉइंट। तो आपको ध्यान रखना है ये जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर का ये देखिए ये साइड में निशाना लगा हुआ है, ये माइनस का पॉइंट है और इसमें कोई निशाना नहीं है, ये प्लस का पॉइंट है। तो आपको इस माइनस में ये निशाना वाला साइड लगाना है। तो देख सकते हो मैंने उसको लगा लिया और अभी हम एक बार उसको चेक करेंगे। तो कैसे चेक करना है आपको, देखिए ये दोनों साइड के पॉइंट में आपको ऐसे मीटर को लगाना है, बीप का आवाज नहीं आना चाहिए। देखिए अगर सर्किट शॉर्ट रहेगा तो बीप का आवाज आएगा। देखिए उसमें कोई बीप का आवाज नहीं आ रहा है, यानी कि ये सर्किट ठीक हो गया।
तो अभी हम उसको फिटिंग कर लेते हैं और आपको चला के दिखाएंगे ये कितना बढ़िया तरीके से चलता है और ये सर्किट को कैसे आपको चेक करना है। अगर आपने सर्किट का काम किया, repairing किया और सर्किट को डायरेक्ट दो सौ बीस वोल्ट में लगा दिया तो बाद में सर्किट में कोई फॉल्ट रहेगा तो सर्किट जल सकता है। तो आपको ये सर्किट को कैसे चेक करना है वो हम आपको बताएंगे। तो video अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे इंटरेस्टिंग video आपको मिलता रहेगा।
तो गाइस देख सकते हो मैंने उसको पूरा फिटिंग कर लिया और अभी हम उसको चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए आपको ऐसे दो सौ वाट का बल्ब को आपको ओपन कर लेना है और उसकी जगह में आपको सेवन वाट का एल ई डी बल्ब लगाना है। तो देखिए मैंने सेवन वाट का एल ई डी बल्ब लगा दिया। तो आपको कैसे चेक करना है, तो देखिए अगर ये बिल्कुल ओके हो गया तो ये सेवन वाट का बल्ब ऐसे फुल रोशनी नहीं देगा, ऐसे बिल्कुल फुल रोशनी नहीं देगा, ये धीमा धीमा जलेगा। तो अभी हम दिखाते हैं आपको। देखिए चार्जिंग में देखिए मैंने लगा दिया, ये देख सकते हो चार्जिंग में लगा दिया। और अभी हम स्विच को ऑन करते हैं, ये देख सकते हो ऐसा मारा है, यानी कि ये बिल्कुल ओके हो गया। और इधर में आप देख सकते हो चार्जिंग का इंडिकेटर थोड़ा थोड़ा ग्लो हो रहा है। और अभी हम उसकी जगह में दो सौ वाट का बल्ब लगा सकते हैं या डायरेक्ट हम दो सौ बीस वोल्ट करंट में उसको लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हम दो सौ वाट का बल्ब लगा के आपको दिखाते हैं। तो देखिए मैंने डायरेक्ट दो सौ वाट का बल्ब लगा दिया और अभी हम ये पावर केबल को लगाते हैं। ये देख सकते हो बिल्कुल शॉर्ट नहीं है। और इधर में आप देख सकते हो चार्ज हो रहा है, देखिए।